अस्सलाम वालेकुम। यार मुझे बहुत से कमेंट्स आते हैं कि हमारा makeup केकी हो जाता है, हमारी फाउंडेशन फेस पर से हट जाती है, तो कोई ट्रिक बता दें। आज ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे ना तो makeup केकी होगा, बिल्कुल नेचुरल लगेगा, flawless makeup लुक आएगी और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बहुत ज़्यादा makeup अप्लाई किया होगा अपने फेस के ऊपर। तो सबसे पहले फेस को प्रेप करते हैं। मैं यहाँ पर चिल्टन प्योर का कोलेजन सीरम यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़बरदस्त है, आप दिन में दो दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। Then beautify bye आमना का प्राइमर जो है वो मैं यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है makeup अप्लाई करने से पहले। इसके बाद थोड़ा सा वेट किया करो कम से कम दस मिनट तक, एंड then next step की तरफ जाया करो। ओके, हम कर रहे हैं Single layer makeup, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं रिमल की कंटूरिंग स्टिक यूज़ कर रही हूँ। एक साइड पर इसके हाईलाइटर है, दूसरी साइड पर कंटूरिंग है। तो मैंने फाउंडेशन यूज़ नहीं की यहाँ पर। फाउंडेशन के ऊपर हम makeup अप्लाई नहीं करेंगे, बल्कि सब कुछ एक साथ अप्लाई करेंगे। ओके, तो सबसे पहले मैं कर रही हूँ अपने फेस की कंटूरिंग डॉट डॉट करके। आप जहाँ जहाँ पर अपने फेस पर कंटूरिंग करते हैं और जिस जिस तरह से आप कंटूरिंग करते हैं, आपने उस तरह से कंटूरिंग कर लेनी है। ओके, यहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया और वो तो होना ही था कि मैंने अपने डार्क सर्कल्स को हाइड करना था माउथ के अराउंड जो डार्क पिगमेंटेशन सी, पिगमेंटेशन तो खैर नहीं है, जो डिसकलरेशन है उसको हाइड करना था। तो मेरे पास था कलर करेक्टर एल ए गर्ल का, इसको पहले यूज़ करना था लेकिन मैं भूल गई एज़ यूजुअल, कोई ना कुछ ना कुछ तो होना ही था यार। तो बहरहाल इसको मैंने अपने फोरहेड पे भी अप्लाई किया क्योंकि मेरे फोरहेड पर भी डिसकलरेशन है थोड़ी बहुत और आजकल मुझे डार्क सर्कल्स हो रहे हैं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मेडिसिन का यूज़ करती हूँ। अच्छा जी, अब ये हो गया, ये लग गया। इसको मैंने पहले फिंगर टिप की हेल्प से ब्लेंड किया था, फिर उसके बाद मैंने इसको ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड किया। Then आप अपना कंसीलर अप्लाई करेंगे, जो भी आप कंसीलर लेते हैं, और जहाँ जहाँ पे हम कंसीलर अप्लाई करते हैं, यानी कि अपने हाईलाइटेड एरियाज़ को हाईलाइट करने के लिए हम कंसीलर लगाते हैं, तो लगा लिया। नेक्स्ट स्टेप है ब्लश का। ब्लश भी हम इसके साथ ही लगा लेंगे। आ, ये जनाब ब्लश है she glam का लव केक वन ज़ीरो वन इसका शेड है। इस ब्लश के बारे में मैं आवाम को इतना बता चुकी हूँ, मतलब इतने कमेंट्स आते हैं और मैं इतना रिप्लाई करती हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी प्लीज़ बता दें कहाँ से मिलेगा, कैसे लेंगे, कितने का मिलेगा। ओके, ओ टू ओ की मैंने इनविजिबल फाउंडेशन यूज़ की थी, ज़ीरो फाइव उसका शेड था, बहुत ज़बरदस्त थी। उसके बाद ब्यूटीफाई बाय आमना का मैंने स्प्रे जो है आ, सेटिंग स्प्रे वो अप्लाई किया, स्प्रे किया और उसके बाद फिर मैंने कर दी स्टार्ट इसकी ब्लेंडिंग। और इस तरह से जो है ना ब्लेंडिंग थोड़ी सी ट्रिकी हो जाती है, यानी कि आपने पहले ना लाइट शेड होते हैं, जैसे कंसीलर है उसको ब्लेंड करना है, फिर फाउंडेशन को ब्लेंड करना है, फिर ब्लश को करना है, फिर आपने कंटूरिंग को लास्ट में ब्लेंड करना होता है। लेकिन ये Single layer makeup है, ये बहुत ही ज़बरदस्त इफेक्ट लेके आता है। एक तो बिल्कुल ऐसा ही लगता है ना कि आपकी स्किन है, पूरी की पूरी आपकी स्किन है, आप इतना मतलब नेचुरल लग रहा होता है फेस के ऊपर, इतना नेचुरल ग्लो भी आ रहा होता है। अच्छा, और ये ना पॉसिबल तभी है जब आपके पास क्रीम प्रोडक्ट्स होंगे।
तो क्रीम प्रोडक्ट्स जब आपके पास होते हैं तो आप इस तरह से ये वाली makeup ट्रिक जो है वो यूज़ करोगे। इसको वन लेयर makeup भी कहते हैं, Single layer makeup भी कहते हैं। इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो, बजाय इसके क्या फाउंडेशन अप्लाई करो फिर फाउंडेशन के ऊपर आप सब कुछ अप्लाई करो तो उससे वो केकी सा हो जाता है सारा कुछ और पैची केकी हो जाता है। लेकिन इस तरीके से आप देख लो कि कितनी फ्लॉलेस लुक आ रही है। यहाँ पर मौसम जो है ना वो कुछ ऑन ऑफ हो रहा है, यानी कि क्लाउडी वेदर है, तो इतना क्लियर शायद आपको ना नज़र आ रहा हो, लेकिन बहुत ही प्यारे इसके रिजल्ट्स हैं। उसके बाद मैं फिटमी का पाउडर यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अपने स्किन से एक्स्ट्रा शाइन को या एक्सेसिव ऑयल को कम करने के लिए और अपने फेस को सेट करने के लिए। ये पाउडर भी बहुत ज़बरदस्त है। सीरियसली इतना प्यारा और इतना ज़बरदस्त नेचुरल वाला इफेक्ट आ रहा था ना, और बिल्कुल लाइट लाइट सा फील हो रहा था। ऐसा नहीं लग रहा था कि फेस के ऊपर ना जैसे बहुत कुछ अप्लाई किया हुआ है, जैसे फेस के ऊपर बड़ा कुछ थोपा हुआ है, कुछ रखा हुआ है, वैसा कुछ भी नहीं फील हो रहा था, बहुत लाइट सा फील हो रहा था। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख लें मैंने अपना बेसिक आई makeup किया और मैंने लिपस्टिक जो है वो 534 शेड है मिडोरा का, वो मैंने अप्लाई किया। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ हाइलाइटर, ओ टू ओ का हाइलाइटर, बहुत प्यारा ये हाइलाइटर है यार, बहुत ही ज़बरदस्त हाइलाइटर है। मतलब इस हाइलाइटर के बारे में मैं क्या कहूँ, मेरे पास लफ्ज़ नहीं है, ये इतना अच्छा हाइलाइटर है। तो इसको मैंने अप्लाई किया और ये भी बिल्कुल आपके स्किन पे ऐसा ही लगता है जैसे कि आप जो इसको अप्लाई करते हैं ना तो ये ऐसा ही लगता है कि ये आपकी स्किन नहीं है, नेचुरल आपकी स्किन इस तरह की है। तो <clears throat> बहरहाल जनाब ये थी आज की वीडियो। अब जो है ना मुझसे, मैं काफ़ी अरसे के बाद मैं यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करती हूँ तो मुझसे वॉइस ओवर भी इतने फ़्लो में नहीं होता, मुझे मतलब सही से ना नहीं सब कुछ हो पा रहा होता। तो बहरहाल इसको इग्नोर करें। Thank you very much for watching. अल्लाह हाफिज़।